सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे Hyper-V complete on Windows 11। Windows 11 में Hyper-V फ्री में कैसे लाइफ टाइम के लिए इस्तेमाल कर सकते हो और Hyper-V में कैसे मशीनें सेटअप करते हैं, चाहे वो लिनक्स की मशीन हो, हैकिंग की लैब हो या फिर नॉर्मल विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम हो। सभी प्रोसेस सेम है। Hyper-V में कैसे हम लोग बैकअप लेते हैं, चेक पॉइंट्स कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे हम लोग नेटवर्किंग करते हैं Virtualization मशीनों के साथ, इंटरनल एक्सटर्नल प्राइवेट नेटवर्किंग होता क्या है, मीन्स नेटवर्क स्विचेस के बारे में अक्सर इंटरव्यू का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। इन सभी पॉइंट को मैं आज इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। इस एक वीडियो के बाद I am sure या मैं गारंटी लेता हूँ कि आप Hyper-V को अच्छे से ऑपरेट करना सीख जाएंगे। बात करते हैं कि Hyper-V माइक्रोसॉफ्ट का जो प्रोडक्ट है, ये माइक्रोसॉफ्ट के सभी वर्जन में आपको फ्री में देखने को मिल जाएगा। कोई भी वर्जन आप इस्तेमाल करते हो, जो हायर वर्जन के हैं, नॉट इन होम बेसिस और इस, इन सब चीज़ों में आपको नहीं मिलने वाला, बट जो हायर वर्जन के ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें ये आसानी से आपको अवेलेबल मिल जाता है बिल्कुल फ्री में। कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं और वन बाय वन सारा सेटअप करते हैं और Hyper-V को अच्छे से समझते हैं। ये इंडस्ट्री लेवल के ट्रेनिंग के अकॉर्डिंग आपकी वीडियो होने वाली है। अब बात करते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हो ये हमारा Hyper-V का सेटअप है और Hyper-V इंस्टॉल हो चुका है। Hyper-V अगर आपने नहीं इंस्टॉल किया तो सिंपल आपको क्या करना है, कंट्रोल पैनल में आ जाना है। कंट्रोल पैनल में आने के बाद प्रोग्राम के अंदर और प्रोग्राम एंड फीचर के अंदर जस्ट आप यहाँ से turn Windows feature on off कर लेंगे। और turn Windows feature on off करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे आपका एक डैशबोर्ड मिलेगा जहाँ से Hyper-V को जस्ट चेक करके ओके कर देंगे, आपका इंस्टॉल हो जाएगा। आपका अनचेक होगा, बट मैंने यहाँ से पहले से कर रखा है क्योंकि जब इसको आप इंस्टॉल करते हो जस्ट क्लिक करके ओके कर देना हो तो ऑटोमेटिक ये फीचर इनेबल हो जाता है। ये जब आप इनेबल करते हो तो आपका सिस्टम रीस्टार्ट होगा। मैंने इसीलिए पहले से ही उसको क्लिक करके रीस्टार्ट करके अब ये सूट कर रहा हूँ। फाइनल इतना हो जाने के बाद आपके पास आईएसओ फाइल होनी चाहिए। तो हमारे पास अगर मैं आईएसओ फाइल दिखाऊं तो हमारे दिस पीसी के अंदर एचडीडी एक है, इसके अंदर मैंने विंडोज़ 10, उबंटू सर्वर सारी चीज़ों को रखा हुआ है। अब यहाँ पर ये होता है कि कैसे हम लोग इसको इंस्टॉल करेंगे। तो स्टेप वन, अब मैं विंडोज़ 10 इंस्टॉल कर रहा हूँ एंटरप्राइज एडिशन। आप उबंटू, लिनक्स, अगर कोई और भी है सेम प्रोसेस पर इंस्टॉल होगा, बट स्टिल अगर नहीं होता है कमेंट सेक्शन में मैसेज कर देना, मैं उसका भी इंस्टॉलेशन आपको दे दूंगा। अब बात होती है यहाँ पर कैसे करना है। सबसे पहले यहाँ पर कुछ ऑप्शन है, इन सभी ऑप्शन को पहले आ, देख लेते हैं कि इन सभी का पर्पस क्या है, देन वन बाय वन सारी चीज़ों को देखेंगे। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर आ जाता है लाइक क्विक क्रिएट, अगर आप क्विक क्रिएट को सेलेक्ट करते हो तो क्विक क्रिएट में आपके पास पहले से कुछ मशीनें आ जाती हैं जिसका इस्तेमाल कर सकते हो आप। जैसे अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो इंटरनेट अगर चल रहा है तो एक बनी बनाई मशीन का सेटअप आ जाता है, बट मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप इसके थ्रू जाओ क्योंकि यहाँ पर लिमिटेड है। अगर आप उबंटू को इंस्टॉल भी कर रहे हो, क्रिएट कर रहे हो, तो आई थिंक ये इंटरनेट से डाउनलोड होगा फिर इंस्टॉल होगा, तो बेटर है पहले से डाउनलोड करके रखो। सेकेंड ऑप्शन हमारे पास आ जाता है जैसे न्यू का, और न्यू में एक ऑप्शन आपको मिलता है कि आप नई मशीन क्रिएट कर सकते हो। थर्ड ऑप्शन आपके पास है इंपोर्ट वर्चुअल मशीन, ये सेटिंग हम लोग जब एक्सपोर्ट करके रखेंगे तब देखेंगे। Hyper-V की सेटिंग आ जाता है जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की सेटिंग आप देखते हो। अगर मैं इस पर क्लिक करूं तो ये देखो Hyper-V की सेटिंग है। इसके अंदर वर्चुअल हार्ड डिस्क कहाँ पर स्टोर होगा, इसका पाथ आप चाहो तो चेंज कर सकते हो। वर्चुअल मशीनें कहाँ पर स्टोर होंगी वो भी मैनेज कर सकते हो। न्यूमा स्पैनिंग के लिए दिया हुआ है, स्टोरेज, अनदर बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ये हमारे फर्मवेयर की सेटिंग है या सर्वर की सेटिंग है, तो इसमें ज़्यादा छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट अगर मैं यहाँ पर दिखाऊं तो आपके पास आ जाता है हाइपर और virtual switch manager. Virtual switch manager तीन तरीके के होते हैं, प्राइवेट, इंटरनल और एक्सटर्नल। ठीक है, इन तीनों के बारे में हम लोग मशीन क्रिएट करने के बाद डिस्कस करेंगे। SAN manager storage area network type के लिए है, तो सैन का एक कंप्लीट सेशन एक घंटे का मैं ले चुका हूँ। पूरी जानकारी चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो मैं ऐड कर दूंगा, सैन के बारे में पूरा आप देख लेना। उसके बाद यहाँ पर एडिट डिस्क है, बाकी कुछ और चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आ जाता है हाउ टू सेटअप और how to install. तो न्यू पर आपको क्लिक करना है, वर्चुअल मशीन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर जस्ट आप चले जाएंगे। यहाँ पर स्टार्ट करने से पहले मेक श्योर आपके पास एक ऑफिशियल आईएसओ फाइल होना चाहिए। Third party crack version download install कभी नहीं करना चाहिए क्योंकि उसके अंदर वायरसेस होते हैं, उससे आपके सिस्टम को नुकसान हो सकता है, वायरस फाइल करप्ट कर देगा, नुकसान होगा। नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर आपको अपनी वर्चुअल मशीन का जस्ट नेम अप्लाई करना है। जैसे मैं नेम यहाँ पर दे देता हूँ, मैं विंडोज़ या विन टेन इंस्टॉल करना चाहता हूँ तो विन टेन मैंने दे दिया। ठीक है, अब यहाँ पर कह रहा है कि store the virtual machine in different location. अब फॉर एग्जांपल के लिए ऐसा मैं क्यों करना चाहता हूँ, मान लिया कि मैं चाहता हूँ मेरा जो मशीन है वो Hyper-V का एक फोल्डर है यहाँ पर इंस्टॉल हो। पहले से मेरे पास दो फोल्डर हैं, इनको कंफ्यूज नहीं होना, मैं डिलीट कर देता हूँ। ये न्यू फोल्डर है, इसको मैं रीनेम करता हूँ, ये विंडोज़ टेन। अब जो भी मैं डेटा इंस्टॉल करूँगा, मीन्स ये जो पाथ है मेरा, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर स्टोर और यहाँ पर मैं इसका पाथ दे देता हूँ, यानी कि जो मेरा नया मशीन बनेगा ना वो इसी फोल्डर के अंदर जाकर सारा डेटा इंस्टॉल होगा। बाद में मैं इस फोल्डर को कॉपी करके रख सकता हूँ या बैकअप के लिए इस्तेमाल कर सकता हूँ, है ना।
ट्रिक हमेशा इस्तेमाल करो। जनरेशन वन, जनरेशन टू, अगर आप एक सिक्योर बूट चाहते हो तो जनरेशन टू के साथ जाना, नहीं तो जनरेशन वन के साथ आप जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो जनरेशन वन के साथ मैं जाता हूँ, नेक्स्ट करता हूँ। फाइनली चार जी बी का रैम विंडोज़ टेन के लिए एनफ है। मैं डायनेमिक मेमोरी अलाउ नहीं करता हूँ। डायनेमिक मेमोरी एक ऐसा प्रोसेस है, means when you decide how much memory to assign to virtual machine, consider how you intend to use the virtual machine and the operating system that it will run. अगर आप एक डायनेमिक मेमोरी इस्तेमाल करते हो तो it will automatically adjust the memory space from the storage. तो no need to select और चेक दिस वन, क्योंकि ज़रूरत नहीं है। चार जी बी एनफ है। नेक्स्ट करना चाहिए आपको यहाँ पर, और यहाँ पर स्विच, मैंने एक इंटरनल स्विच बनाया हुआ है, ठीक है, ये ध्यान देना, इंटरनल स्विच मैंने बनाया नहीं तो आपके ऑप्शन क्या मिलेंगे, नॉट कनेक्टेड, डिफ़ॉल्ट। मैं बाय डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट ले लेता हूँ, इससे हमारा इंटरनेट भी चलेगा और डिफ़ॉल्ट मेरे नेटवर्क कार्ड से कनेक्ट हो जाएगा। तो जस्ट आप नेक्स्ट कर दो। आप यहाँ से नॉट सेलेक्टेड भी ले सकते हो, कोई नहीं, बाद में आप इसको कॉन्फ़िगर कर देना, ठीक है। मैं तो डिफ़ॉल्ट ले लेता हूँ। मशीन का नाम, मशीन मैं चाहता हूँ कि फिफ्टी जी बी के स्पेस में ये बने, और ठीक है, नेक्स्ट कर दिया। और यहाँ से आई एस ओ फाइल आपको ब्राउज़ कर लेना है। तो मैंने जो आई एस ओ फाइल रखा हुआ है वो है हमारा एच डी डी के अंदर आई एस ओ फाइल और Windows ten enterprise edition. Next कर देना है। फाइनली सारा मशीन का सेटअप यहाँ पर हो जाता है। देन आपको नेक्स्ट करके आगे प्रोसेस करना है, फिनिश कर देना है। सारा सेटअप कंप्लीट हो गया। अब ये आपके पास कंप्लीट सेटिंग है। करना कुछ नहीं, इंस्टॉलेशन के लिए जस्ट कनेक्ट करना है, और कनेक्ट करने के साथ आप देखेंगे तो ये हमारा मशीन यहाँ पर अवेलेबल हो गया। Now you can click on start button, it will start the installation and then press any key to boot from C D D V D. आपका बूटिंग स्टार्ट हो जाएगा और बहुत आसानी से आप यहाँ पर विंडोज़ टेन, विंडोज़ या लिनक्स या कोई भी मशीन को इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉलेशन स्टेप मैं स्किप कर दूंगा क्योंकि ऑलरेडी सब लोगों को आता है, बट हाँ, यहाँ पर जो इंस्टॉलेशन का मैं पार्टीशन मैनेजर दिखाने वाला हूँ उसको आप देख लो। तो यहाँ से नेक्स्ट करना है कस्टम इंस्टॉलेशन के साथ, और यहाँ से आप फिफ्टी जी बी का जो हार्ड डिस्क है इसका पार्टीशन यहाँ से क्रिएट कर दो। मैं फिफ्टी जी बी पूरा क्रिएट कर दिया, बट यहाँ पर दो पार्टीशन और बना लेता है, सिस्टम रिजर्व और एम एस बी रिजर्व के लिए, सॉरी एम एस आर रिजर्व। ये होने देना है क्योंकि यहाँ पर कुछ सिस्टम रिजर्व के लिए होता है और एक बूट बैकअप फाइल वगैरह के लिए सारी चीज़ें होती है। बूट मैनेजर के बारे में आपको जानकारी ऑलरेडी होनी चाहिए। मैं वी एम वेयर पढ़ा रहा हूँ, Virtualization पढ़ा रहा हूँ। तो यहाँ पर फोर्टी नाइन जी बी का जो पार्टीशन बना इसके अंदर मैं नेक्स्ट करूँगा और इंस्टॉलेशन हमारा स्टार्ट हो जाएगा। बहुत कम समय में ये आपका कंप्लीट इंस्टॉलेशन हो जाएगा। देन आप आगे प्रोसेस कर सकते हो, नेक्स्ट जो भी आपको प्रोसेस करना है। तो आ, देख लेता हूँ क्या करना है कैसे। फाइनल आप यहाँ पर देखेंगे आपका सेटअप आ गया। थोड़ी देर वेट करेंगे आ जाएगा। नेक्स्ट कर देंगे और कीबोर्ड वगैरह जो भी है सेलेक्ट कर लेंगे। इसमें कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, मैं थोड़ा सा क्विकली इसको कर देता हूँ।
अब देखो इसके सेटअप में तो टाइम लगना ही लगना है थोड़ा सा, तो मैं चाहता हूँ क्विकली ये हो जाए ताकि मैं Hyper-V की other settings, import export, backup, networking कैसे करनी है वो मैं आप लोगों को बता सकूँ। जब तक ये हमारा सेटअप हो रहा है मैं कुछ अदर सेटिंग्स आप लोगों को बता देता हूँ, रेस्ट इसको होने देते हैं। फाइनल जब आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका ये मशीन है विंडोज़ 10, इसका कंप्लीट अपडेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इधर आप देख सकते हो, है ना, यहाँ पर। तो इन सब सेटिंग्स को अगर मुझे समझना है तो मुझे कनेक्ट ऑप्शन, कनेक्ट ऑप्शन में ये होता है कि अगर मैं, मेरा ये जो मशीन है जो यहाँ पर अभी चल रहा है इसको मैंने क्लोज़ कर दिया, ठीक है, अब कहीं पर ओपन नहीं है। अगर मुझे कनेक्ट पर क्लिक करके दोबारा इसको ओपन करना है तो मैं यहाँ से देखो ओपन कर सकता हूँ। कनेक्ट का मतलब समझ में आ गया। सेकेंड ऑप्शन है सेटिंग। इस पर्टिकुलर वर्चुअल मशीन की जो भी सेटिंग क्रिएट करनी है वो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए अगर मुझे यहाँ पर सेटअप करना है, लाइक हार्डवेयर का कुछ ऐड करना है, जैसे नेटवर्क अडॉप्टर मुझे ऐड करना है तो मैं यहाँ से ऐड कर सकता हूँ। मेमोरी वगैरह, प्रोसेसर वगैरह सब यहाँ से मैं एडजस्ट कर सकता हूँ। हालांकि मुझे आ, इसको एडजस्ट करने के लिए, इसको कॉन्फ़िगर करने के लिए मशीन को शट डाउन करना पड़ेगा। तो ये वाला जो ऑप्शन है डोमेन इंस्टेड ज्वाइन मैं कर लेता हूँ और मैं मशीन का नाम sikholive दे देता हूँ, एंटर करता हूँ। पासवर्ड मैं यहाँ पर दे दूँ, जस्ट पासवर्ड। सिक्योरिटी क्वेश्चंस यहाँ पर पूछ रहा है, कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चंस आप अपना जो भी देना याद रखना ताकि आपको आगे चल के पासवर्ड रिकवर करने में हेल्प मिले। तो फाइनली यहाँ से आपको जो भी सिलेक्ट करना है वो कर लेंगे। It is a part of Windows setting. तो not now, Cortana वगैरह नहीं मुझे चाहिए। फाइनल हमारा मशीन रेडी हो गया। तो अगर मुझे इसमें मेमोरी को बढ़ाना है, घटाना है या फिर प्रोसेसर के कोर को मैनेज करना है, वो सारी चीज़ें हम कैसे कर सकते हैं उसको भी मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ फाइनल कैसे करना है। तो ये हमारे पास सेटिंग आ गया। अब मैं इसको लॉगिन कर सकता हूँ एंड फाइनली यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। ये तो रहा सेटअप कंप्लीट हमारे विंडोज़ का। अब मैं इस मशीन को यहाँ से शट डाउन कर दूँ। प्रॉपर शट डाउन करने से हमारी मशीन, हमारा जो बैकअप है, हमारा जो मशीन का ऑप्टिमाइजेशन है वो अच्छे तरीके से लॉन्ग समय के लिए होता है। ये मेरा क्लोज़ हो गया, शट डाउन हो गया प्रॉपर तरीके से। अब देखो प्रॉपर क्लोज हो जाने के बाद आप क्या कर सकते हो, कुछ बेसिक सेटिंग्स और है जो कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। जितनी भी सेटिंग्स है। अब विंडोज़ 10 की मशीन पर आ जाओ, कनेक्ट आपने देख लिया, सेटिंग। अब सेटिंग में देखो ये सभी ऑप्शन हाईलाइट नहीं थे, अभी हाईलाइट हो गया, इसीलिए मैंने सोचा कि प्रॉपर शट डाउन करके काम करूं। नेटवर्क एडॉप्टर, अब नेटवर्क एडॉप्टर मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ और नॉट कनेक्टेड ये एक ऑप्शन दिया हुआ है, इंटरनल डिफ़ॉल्ट स्विच। अब देखो डिफ़ॉल्ट स्विच पर आपका नेट चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, बट आप वर्चुअल स्विच मैनेजर सर्वर में आएंगे, एक्सटर्नल, इंटरनल और प्राइवेट, तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलता है।
इन तीन ऑप्शन का मतलब क्या है? इनकेस अगर आप फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करते हो जैसे एक्सटर्नल, तो एक्सटर्नल का मतलब ये होता है कि आपका जो वर्चुअल मशीन है, यानी कि जिस जो विंडोज़ 10 मैंने इंस्टॉल किया, ये विंडोज़ 10 हमारे मेन मशीन जिस पर ये मेरा मेन कंप्यूटर चल रहा है, ये विंडोज़ 11 है, सॉरी विंडोज़ 11 है, तो विंडोज़ 10 मशीन हमारे विंडोज़ 11 से क्या करेगा, पिंग करेगा और साथ में हमारे नेटवर्क में अदर जो भी राउटर से कनेक्टेड मशीनें हैं, जितने भी कंप्यूटर हैं, उन सभी के साथ पिंग करेगा अगर मैंने एक्सटर्नल नेटवर्क सेलेक्ट किया तो। अगर मैंने इंटरनल किया तो इंटरनल में होगा क्या कि हमारे पास जो विंडोज़ 10 है ये कनेक्ट होगा हमारे विंडोज़ 11 के साथ। विंडोज़ 11 जो होता है ये हमारा होस्ट मशीन है, यानी कि मेन कंप्यूटर जिस पर मैंने ये Hyper-V को इंस्टॉल किया हुआ है, और विंडोज़ 10 हमारा क्या है, गेस्ट मशीन है। तो इंटरनल में क्या होता है कि गेस्ट और होस्ट आपस में कम्युनिकेट करेंगे, बट अदर कंप्यूटर की जो भी मतलब अदर नेटवर्किंग डिवाइसेस हैं जो भी हमारे नेटवर्क में हमारे राउटर से कनेक्टेड है, उनके साथ कोई कम्युनिकेशन नहीं होगा। एक हमारे पास और ऑप्शन मिल जाता है विच इज़ प्राइवेट. प्राइवेट में होता क्या है कि प्राइवेट हमारा सिर्फ और सिर्फ एक आइसोलेटेड लैब क्रिएट करता है जिसके अंदर only virtual machine to virtual machine बात करेंगे। मतलब कि ये मशीन यानी कि विंडोज़ 10 जो मैंने अभी इंस्टॉल किया, ये हमारे किसी अदर मशीन यानी कि हमारे मेन कंप्यूटर से भी कम्युनिकेट नहीं करेगा। अगर मेरे पास यहीं पर एक विंडोज़ 11, विंडोज़ 7 कुछ और होता, लिनक्स होता, तो ये दोनों आपस में मीन्स वर्चुअल मशीनें आपस में कम्युनिकेट करेंगे, प्राइवेट में अदर किसी के साथ कम्युनिकेशन नहीं होगा। तो बिल्कुल फुल्ली आइसोलेटेड यहाँ पर आपको इन्वायरमेंट मिल जाता है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि हमें एक एडॉप्टर क्रिएट करना है प्राइवेट या एक्सटर्नल, ठीक है। तो एक्सटर्नल सेलेक्ट करके क्रिएट स्विच और इसका नाम दे सकते हो लाइक वैन, क्योंकि ये सभी के साथ कम्युनिकेट करेगा। तो वैन मैंने दे दिया और देखो ऑटोमेटिक ये हमारे वाईफाई के साथ कनेक्ट हो गया। अप्लाई करेंगे, येस करेंगे और ये हमारा अप्लाई हो गया। ये तो रहा कि हमारे पास स्विचेज क्रिएट करने के ऑप्शन है एंड then done, okay कर देंगे, ये हो गया। सेटिंग में अगर हमें फर्मवेयर में आना है, कोई चेंजेस नहीं करना है। सिक्योरिटी में आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। टीपीएम आप चाहो तो यहाँ से इनेबल कर सकते हो, जो बिट लॉकर वगैरह को इनेबल करने में आपकी हेल्प करेगा। मेमोरी चार जी बी है, कम ज़्यादा करना है तो आप यहाँ से कम ज़्यादा करके अप्लाई कर सकते हो। प्रोसेसर 16 कोर का है, मैं इसको फोर कोर का प्रोसेसर कर देता हूँ, थोड़ा सा कम कर देता हूँ, या मान लिया कि चार कोर एनफ है, अप्लाई करके ओके कर देते हैं। एंड बाकी और कुछ यहाँ पर करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो मैंने वैन सेलेक्ट किया, मैं मैं विंडोज़ 10 के लिए ये अडॉप्टर सेलेक्ट कर लूँगा, तो ये हमारे ओवरऑल सभी कंप्यूटर सिस्टम के साथ, चाहे वो इंटरनल एक्सटर्नल राउटर के साथ कनेक्टेड सभी मशीनों के साथ बात करेगा। तो ये स्विच बनाने से हमें बेनिफिट मिला, बाकी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। चेक पॉइंट और ये सब बाद में हम लोग क्रिएट करेंगे। ये हो गया। अब ये चीज़ आपने समझ लिया। अब देखो इसके अलावा हम लोग आ जाते हैं start check point. Check point होता क्या है, जैसे कि अभी मैं करंट मशीन का बिल्कुल फ्रेश मशीन है, मेरा सारा काम हो रहा है, मैं चाहता हूँ कि अगर ये मशीन इन फ्यूचर कभी शट डाउन ना हो या कभी क्रैश ना हो, अगर क्रैश हो भी जाए तो मैं दोबारा इस स्टेट में उसको रिकवर कर पाऊँ, तो मैं क्या कर सकता हूँ, अपने मशीन का एक चेक पॉइंट क्रिएट कर लूँगा। चेक पॉइंट यहाँ पर देखो बन गया। इस चेक पॉइंट को यहाँ से कभी भी डिलीट कर सकते हो, अप्लाई कर दोगे तो इन केस आगे मैं कोई प्रैक्टिस कर रहा हूँ, कोई डेवलपमेंट का काम कर रहा हूँ, कोई भी सेटिंग कर रहा हूँ और मशीन अचानक डैमेज हो गया, डेड हो गया, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इस चेक पॉइंट को सिलेक्ट करके यहाँ से अप्लाई कर दूंगा, मशीन दोबारा से हमारा वहीं से क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये चेक पॉइंट से बेनिफिट होता है। इसके अलावा आप दोबारा से मशीन पर आ जाएंगे, मशीन को रिवर्ट करना, चेक पॉइंट को यहीं पर है। मूव करने का मतलब अनदर किसी मशीन में आप इसको या अनदर किसी सर्वर पर आप इसको मूव करना चाहते हो तो मूव कर सकते हो। ठीक है, एक्सपोर्ट का मतलब इस मशीन का कंप्लीट बैकअप लेना होता है। जैसे मैं डेस्कटॉप पर डेस्कटॉप पर इसका बैकअप ले लेता हूँ, एक्सपोर्ट कर दिया, ये बहुत जल्दी हो जाएगा क्योंकि मैं बहुत फास्टेस्ट मशीन इस्तेमाल कर रहा हूँ। क्लिक करते ही देखो 24, 34 पूरा 12, 13, 14 जीबी की फाइल 100% ये एक्सपोर्ट हो गया। ठीक है, एक्सपोर्टिंग सक्सीडेड। तो अब क्या होगा, अगर यहाँ से गलती से किसी ने इसको डिलीट कर दिया, पूरी मशीन डिलीट कर दिया, अब तो आपका मशीन डेड हो गया। अब कभी भी आपको मशीन वापस चाहिए तो आप यहाँ से एक इंपोर्ट वर्चुअल मशीन का ऑप्शन होता है, इसको सिलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। आपका मशीन कहाँ पर है, डेस्कटॉप पर, तो डेस्कटॉप पर आ जाएंगे। ये विंडोज़ 10 है, सिलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे, register with same virtual ID, next करेंगे, फिनिश करेंगे, आपका मशीन सब कुछ एज it is आ जाएगा, है ना। आप दोबारा से इसको टर्न ऑन करो, नो प्रॉब्लम, ये देखो टर्न ऑन होगा, कोई दिक्कत नहीं है ना, चल भी रहा है, ओके, लॉगिन भी हो रहा है। तो कितना आसानी से सारा काम आप कर पा रहे हो। इसको शट डाउन करना, यहीं से टर्न ऑफ कर दो, ठीक है, स्टार्ट सेटिंग और ये सारी चीज़ें। तो मशीन को एक्सपोर्ट, इंपोर्ट और ये सारी चीज़ें आपने देख लिया। ये सभी हमारे Hyper-V के सेटिंग है। और भी Hyper-V का सेटअप अगर कुछ जानकारी चाहिए, कुछ नहीं समझ में आया तो चैट बॉक्स में आप यानी कि कमेंट सेक्शन में अपनी राय रख सकते हो, मैं डेफिनेटली उसका रिप्लाई करूंगा। आगे हम लोग मिलेंगे नई वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि सारे अपडेट आप लोगों को मिलते रहें। Thank you so much, have a good day.